पुलिस ने टायर ले जा रहे दो ट्रकों और दोनों ट्रकों के ड्राइवरों को गिरफ्तार किया गया। हिंगनघाट पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया। सहायक पुलिस निरीक्षक दीपेश ठाकरे द्वारा मुंबई से मुद्देमाल किया गया जब्त। वर्धा जिले के हिंगनघाट के पास के रेमडोह परिसर के पीएमपी ट्रांसपोर्ट कंपनी के डेपो से चोरों ने दो ट्रक चोरी किए थे। प्रकरण में दीपेश ठाकरे, सहायक पुलिस निरीक्षक हिंगनघाट पुलिस स्टेशन, इन्होंने 24 घंटे के अंदर आरोपियों को हिरासत में लिया। सभी आरोपी उत्तर प्रदेश के रहवासी थे। शमसुद्दीन सज्जाद अहमद खान, शाहिद अली मिराजुद्दीन, शहरायर जेनूद, अब्दुल खान और रेहान मोहम्मद नसीम खान को गिरफ्तार किया गया और दो चोरी किए गए ट्रक को जब्त कर लिया गया। हालांकि यह पता चला कि चोरों ने दो ट्रकों के 24 पहिए बेचे थे। सभी आरोपियों को पुलिस के सहायक निरीक्षक दीपेश ठाकरे ने अदालत में पेश किया था। अदालत ने उन्हें तीन दिनों के लिए पुलिस हिरासत में भेज दिया था। आरोपियों से गहन पूछताछ के बाद सहायक पुलिस निरीक्षक दीपेश ठाकरे को समाधानकारक उत्तर नहीं मिला। तब पुलिस हिरासत की मांग की गई थी। तब फिर से आरोपियों की गहन पूछताछ की। उसके बाद मुंबई से 24 चोरी के ट्रक के टायर जब्त किए गए और टायर ले जा रहे दो ट्रक को जब्त किया और दोनों ट्रकों के चालकों को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस द्वारा आगे की कार्रवाई जारी है। हिंगनघाट से रवि नौरकर की रिपोर्ट, INBCN news, nagpur.